Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं अमृता और आप सभी देख रहे हैं टारगेट एट वन। फ्रेंड्स, आज की वीडियो उन सभी लोगों के लिए जो लोग सोच रहे हैं कि corona virus जस्ट एक नाम है, उनको लगता है कि पैनिक करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ये लॉकडाउन करना और ये जनता कर्फ्यू करना ये जस्ट नाटक है, पॉलिटिकल इश्यूज है, और वो लोग आराम से सड़कों पर टहलते हुए और ये लॉकडाउन के नियमों को तोड़ते हुए आराम से सड़कों पर आपको नजर आएंगे। उन सभी लोगों के लिए आज के वीडियो समर्पित। आप सभी सोच रहे होंगे कि आखिर कोरोना ऐसा है क्या? आपके मन में कई सारे सवाल आ रहे होंगे कोरोना को लेकर। तो ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है, उन सभी लोगों के लिए है जो ये सोचते हैं कि कोरोना के बारे में कई सारी चीज़ें हैं, जब लोग ठीक हो जाते हैं तो हम भी तो ठीक हो सकते हैं। तो यस गाइज, आप ठीक हो सकते हैं। आपके मन में जितने भी सवाल हैं कोरोना को लेकर, आज इस वीडियो में आप हर उस चीज़ को जानेंगे जो आपके मन में क्वेश्चन मार्क क्रिएट करती है कोरोना को लेकर। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम आज की नवीनतम जानकारी के बारे में। आज है 28 मार्च 2020 और ये आंकड़े हैं आपके साढ़े नौ बजे के। तो आज के कुल सक्रिय मामले जो आपको डब्ल्यू एच ओ ने प्रोवाइड किए हैं वो है 775 एक्टिव केसेस, यानी कि इतने पेशेंट हैं corona virus के, यानी कि सेवेंटी, सेवेंटी, सेवन सेवेंटी फाइव लोग अभी तक ग्रसित हैं कोरोना से, जिनमें से ऐसे व्यक्ति जो ठीक हो चुके हैं या जो अस्पताल से छुट्टी लेकर घर जा चुके हैं उनकी संख्या है 79, जबकि ऐसे लोग जो मृत्यु के मुंह में पहुंच चुके हैं उनकी संख्या है 19। अब इस बीच आपको ध्यान देने वाली चीज है कि कोरोना एक ऐसा virus है जिसे आप मात तो दे सकते हैं, हरा तो तब सकते हैं जब आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो। और ये 19 वो लोग हैं जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी बीमारी से ग्रसित थे, जिनकी इम्यूनिटी कमजोर थी। तो गाइज ये आप कैसे पता चलेंगे? अब पता चलेगा आपको कि आप, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग है, आप कोरोना से फाइट कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा डेडली virus है जो with in a few seconds कई सारे लोगों को एक साथ अफेक्ट कर सकता है। तो यहाँ पर जो ध्यान देने वाली गाइस है बात, बात है वो ये है कि कृपया प्लीज़ घर पर ही रहें और लॉकडाउन और सामाजिक दूरी की सलाह का पालन करें ताकि आप स्वयं और अपने परिवार और अपने समुदाय को सुरक्षित रख सकें। और हाँ, घबराने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। आवश्यक वस्तुएं, दवाएं आदि सारी आपको, आप सबको उपलब्ध करा दी जाए, करी जाएंगी और आप खुद भी चलकर बाहर जा सकते हैं, लेकिन आपके पास एक प्रॉपर कॉज होना चाहिए बाहर जाने के लिए। अच्छा, अब सबसे पहला क्वेश्चन आपके माइंड में आएगा कि कोरोना के खतरों को कम कैसे किया जाए। तो गाइस, कोरोना से मिलते जुलते कई सारे वायरसेस हैं, जैसे कि खांसी है, छींक है, जिनकी बूंदें जब आप छींकते हैं या खांसते हैं तो उनकी बूंदें आपके एटमॉस्फेयर में, वातावरण में फैल जाती है। तो उन सब चीज़ों से बचने के लिए आपको क्या करना है, अपने हाथ को बहुत अच्छे तरीके से साबुन से धोना है, खांसते या छींकते वक्त अपने मुंह को ढक लेना है या फिर मास्क पहनना है। हाथ को साफ तरीके से अगर आपने नहीं धुला है, आपका ऐसा प्रोफेशन है, तो आपको एटलीस्ट इतना प्रिकॉशन करना है कि अपनी आंखों तक, नाक तक और मुंह तक उस चीज़ को पहुंचने नहीं देना है अपने हाथ को, ठीक है ना। तो प्रिकॉशन आपको क्या लेना है, नंबर वन, हाथ को बार बार पानी से या फिर सैनिटाइजर से या फिर साबुन से धोना है। नेक्स्ट है, इस्तेमाल किए गए टिश्यू, अगर आप छींकते हैं बार बार तो उस टिश्यू पेपर को आपको सिंगल यूज़ ही करना है, आपको उसे डबल यूज़ नहीं करना है, मल्टीपल यूज़ नहीं करना है। नेक्स्ट, बिना हाथ धोए अपनी आंखों, नाक और मुंह को बिल्कुल नहीं छूना है। नेक्स्ट है कि खांसते वक्त या छींकते वक्त अगर आपने मास्क पहना है तो ठीक, अगर नहीं पहना है तो आपको हैंकी या फिर टिश्यू पेपर का यूज़ करना है। नेक्स्ट, अगर आपके पास हैंकी या tissue paper on the spot नहीं है तो आपको अपने एल्बो का यूज़ करना है, कोहनी का यूज़ करना है छींकने के लिए। नेक्स्ट है, जो भी बीमार व्यक्ति हैं जिनके ऊपर आपको शक है, छींक रहे हैं या खांस रहे हैं, तो उनसे एक मीटर की दूरी बनाना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है आप सभी के लिए। नेक्स्ट है corona virus के लक्षण। अब आपको कैसे पता चलेगा कि कोई भी व्यक्ति या फिर आपको कुछ छींक या बुखार के लक्षण आ रहे हैं तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपको corona virus है? तो पहला कि corona virus यानी कि कोविड नाइन्टीन से सबसे पहले आपको बुखार होता है, यानी कि बॉडी का टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ता है। इसके बाद इसके बाद सूखी खांसी होती है और कुछ हफ्ते के बाद सांस लेने में बहुत ही दिक्कत होने लगती है। इन लक्षणों को हमेशा मतलब ये नहीं होता कि आपको corona virus का संक्रमण ही है, कई बार ये केसेस कुछ अलग पाए जाते हैं। तो corona virus के गंभीर मामलों में निमोनिया, सांस लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी, किडनी फेलियर होना और यहाँ तक कि मौत भी हो सकती है। तो उम्र दराज लोग जो कि 60 प्लस हैं, 65 है, उन लोगों को सबसे पहले चाहिए कि अगर उनके पास कोई बीमारी नहीं है, जैसे कि अस्थमा, मधुमेह, दिल की बीमारी, तो उनके मामलों में खतरा गंभीर हो सकता है अगर वो इन सारी चीज़ों के पेशेंट हैं तो। नेक्स्ट बात करते हैं कोरोना का संक्रमण फैलने से रोके कैसे। सबसे बड़ा क्वेश्चन है गाइस, सबसे बड़ा क्वेश्चन है उन सभी लोगों के लिए जो बहुत ज्यादा डरे हुए हैं इस virus को लेकर। तो सबसे पहले अगर आप संक्रमित इलाके में आए हैं या किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में रहे हैं तो आपको अकेले रहने पर सलाह दी जाती है कि आप अकेले रहें, ठीक है ना। सबसे पहला प्रिकॉशन आपको लेना है कि बहुत ज़्यादा हो सके तो ही घर के बाहर निकले, वरना घर पर ही रहें। दूसरा, ऑफिस, स्कूल या फिर सार्वजनिक जगहों पर जाने से बचें। सार्वजनिक वाहन जैसे कि बस, ट्रेन, ऑटो या फिर टैक्सी में यात्रा कर रहे हैं अगर आप, तो वहां पर अपनी बॉडी को सैनिटाइज करना ना भूलें। घर पे आके सीधे कपड़े बदलें और सैनिटाइजर से अपने हाथ धो लें। नेक्स्ट, घर में अगर मेहमान बुला रहे हैं, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो ही बुलाएं, और अगर नहीं ज़रूरी है तो बिल्कुल मत बुलाएं। आप अपनी सलामती और उन लोगों की भी सलामती रखिए जो आपके घर पे मेहमान आ रहे हैं। नेक्स्ट है, घर का सामान किसी और से बिल्कुल ना मंगाए। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ज़रूरत का सामान आप खुद लेने जाए और पूरी सफाई का ध्यान रखें। नेक्स्ट है, अगर आप किसी और लोगों के साथ रह रहे हैं तो ज़्यादा वहाँ पे सतर्कता बरतने की ज़रूरत है। नेक्स्ट है, अलग अलग कमरों में रहें और कोई भी रसोई का सामान या बाथरूम का जो सामान आप यूज़ कर रहे हैं तो हो सकता है तो शेयर ना करें, और अगर शेयर कर रहे हैं एक ही बाथरूम में तो उसको बार बार साफ करें।
और एक चीज़ और, चौदह दिन तक ऐसा करते रहें ताकि संक्रमण का खतरा कम से कम हो सके। इस तरह के कई सारे प्रमाण मिले हैं जिनसे corona virus पार्सल, चिट्ठियाँ, खाने के सामान के ज़रिए फैला है। और corona virus जिसे आप virus शरीर के बाहर बहुत ज़्यादा समय तक ज़िंदा नहीं रह सकता, आप सभी जानते हैं कि virus आठ से दस घंटे तक ही जीवित रह सकता है। तो अगर बाई चांस अगर आपके दरवाजे पर, चिट्ठी पर, किसी पार्सल पे चिपका भी हुआ है तो अगर आप आठ से दस घंटे तक या फिर उसे नहीं छुएँगे तो वहीं पर मर जाएगा। अगर आप सैनिटाइजर का यूज़ करते हैं तो वैसे ही वो मर जाएगा, ठीक है ना। आगे बात करते हैं गाइस, corona virus का संक्रमण अगर अगर हो जाए तो उसको आपको कैसे वहाँ पे टैकल करना है उस चीज़ को। तो जब आपको corona virus हो जाता है और आप जानते हैं कि इसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन अगर फिर भी इस, इसकी गिरफ्त में अगर आप आ जाते हैं तो आपको क्या करना है, जब तक आप ठीक ना हो जाए तब तक आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। दूसरा, corona virus के इलाज के लिए वैक्सीन विकसित काम करने का काम चल रहा है, हालाँकि हुआ नहीं है लेकिन इस पे काम जारी है। नेक्स्ट है, इस साल के अंत तक इंसानों पर इसका परीक्षण कर लिया जाएगा और इसके बाद दवाइयां बना ली जाएंगी। फिर भी आपको कुछ अस्पताल में जाके एंटीवायरल का दवा पर भी परीक्षण कर चला जा रहा है और आपको अस्पताल में जाकर सबसे पहले सूचित करना है डॉक्टर्स को और वहां से अपने लिए आपको चीज़ें लेकर आनी है या फिर अपना ट्रीटमेंट कराना है। अगर आप, आप अगर आप संक्रमित हैं तो सबसे पहले टेस्ट कराइए, अगर आप हैं तो फिर आपको वहां पर आइसोलेशन वार्ड में शिफ्ट कर दिया जाएगा। नेक्स्ट की डाइट कैसे बना के रखनी है आपको इस virus की, जब आप संक्रमित में, संक्रमण में आ जाते हैं तो आपको क्या चीज़ें लेनी है। तो सबसे पहले कि आपको विटामिन सी लेनी है, क्योंकि विटामिन सी ही ऐसी कारगर औषधि के रूप में काम करता है जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट अप करता है। तो सबसे पहले विटामिन सी वाले फलों और सब्जियों का सेवन करना है, जैसे कि कीवी है आपका, आंवला हो गया है, नींबू हो गया है, संतरा हो गया है, टमाटर हो गया है। नेक्स्ट, अदरक का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है, ये भी आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट अप करता है। नेक्स्ट, ठंडी ठंडी चीज़ों के सेवन से बिल्कुल भी बचे, जैसे आइसक्रीम हो गया, कोल्ड ड्रिंक हो गया, हालांकि गर्मी है और आपको इन सब चीज़ों की लत लगेगी तो वहाँ पर आपको बचना है इन सब चीज़ों का सेवन करने से। नेक्स्ट है, मांसाहार का सेवन बिल्कुल भी ना करें और जीवन को जितना हो सके शाकाहार की तरफ लेकर जाएं। नेक्स्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको सभी को जाननी चाहिए कि सरकार ने हमारे लिए क्या-क्या तोहफे दिए हैं। तोहफा नहीं, आपको हेल्प कहा जा सकता है कि इस संकट की घड़ी में सरकार ने भी हमारे लिए कई सारी योजनाएं हम तक पहुंचाई हैं, जिससे हमें इस संकट की घड़ी में सरकार ने बहुत ज़्यादा हेल्प किया है। और वो सारी क्या चीज़ें हैं उनके बारे में चलिए देखते हैं। सबसे पहली चीज़ की वित्तीय वर्ष 18 और 2019 के लिए आयकर रिटर्न की अंतिम तिथि तीस जून 2020 तक बढ़ा दी गई है। दूसरा, आधार पैन लिंकिंग की तारीख 30 जून 2020 तक बढ़ाई गई। चौथी, विवाद से विश्वास योजना तो कि जो कि प्रत्यक्ष कर से रिलेटेड है, 30 जून 2020 तक बढ़ाई गई है और 10 परसेंट का अतिरिक्त भुगतान नहीं देना होगा वहां पर आपको।
लास्ट है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है वित्त वर्ष 2018 से 19 तक के लिए विलंबित भुगतान का ब्याज दर 12 परसेंट से घटाकर 9 परसेंट कर दिया गया है। तो ये सारी चीज़ सरकार की तरफ़ से आप सभी के लिए की गई है और आप सभी से रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़कर मैं पर्सनली आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ अगर ज़रूरी ना हो, अगर आप कोई पेशेंट ना हो, इतनी सीवियर कंडीशन ना हो तो हॉस्पिटल भी ना जाए, अपने दोस्तों से मिलने से बचे। गाइज़ अगर तीन महीने और 21 दिन तक आप ये सारे प्रिकॉशंस ले लेते हैं तो यकीन मानिए, आप सिर्फ़ खुद नहीं बचते, इस सारे समाज के लिए आप सबसे बड़ा सिटीजनशिप का काम करते हैं। अगर आप अपने एक अच्छे नागरिक बनना चाहते हैं, एक अच्छे बेटे, एक अच्छी माँ, एक अच्छी बहन, एक अच्छा पिता, एक अच्छा भाई बनना चाहते हैं, फ़र्ज़ निभाना चाहते हैं तो यही यही बारी है आपकी। घर पे रहकर सरकार की सरकार की हर एक पहल में योगदान करें और सबसे बड़ी चीज़ है अपना कर्तव्य निभाएँ। सबसे बड़ी चीज़ होती है कर्तव्य गाइस। तो यहाँ पर ही सबसे बड़ी ज़रूरत है हम सभी को, आप सभी की और आप सभी को, हम सभी की। तो यहाँ पर चलिए प्रण लेते हैं कि 21 दिन तक जब तक ज़रूरी ना हो घर से बाहर नहीं जाएँगे और पूरा सहयोग करेंगे, सैनिटाइज करेंगे अपनी हर चीज़ को जो हम बाहर से लेकर आएँगे और ज़्यादा से ज़्यादा विटामिन सी का प्रयोग करेंगे और एक अच्छे नागरिक होने का फ़र्ज़ अदा करेंगे। तो चलिए मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। Bye bye.